नमस्कार। स्कूल से जुड़े हुए विद्यार्थियों, प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले मेरे प्यारे साथियों, मैं हनुमानाराम ढाका फिजिक्स लेक्चरर आप सभी का HR Dhaka YouTube channel पर हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम जो कंपटीशन की और 11th class के रिवीजन की सीरीज चल रही है, यह सेकंड पार्ट है। इसमें हम गति की व्याख्या, Description of motion और सदिश का रिवीजन करेंगे और इनसे संबंधित rpsc first grade में किस प्रकार के क्वेश्चन आए हैं उनकी चर्चा करेंगे। वीडियो के अंत तक बने रहिए। इस वीडियो में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और आपको इसमें मैं एक मोटिवेशन के तौर पर कुछ बातें बताऊंगा। इस वीडियो में मैं कोई भी वीडियो बनाता हूं, पहले 5 मिनट देखते ही आपको पता लग जाता है कि इस वीडियो में क्या क्या होने वाला है। तो मैं इस वीडियो में रिवीजन करवाने के बाद में rpsc first grade का जो अभी 2020 में पेपर हुआ था उसका क्वेश्चन नंबर 126 आप आराम से देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले लो, खुद हल कर सकते हो वीडियो देखने से पहले। तो हल करिए ताकि आपका मूल्यांकन हो सके। 11th class के विद्यार्थी इसमें कितना हल कर पाते हैं जो अभी 12th के अंदर आए हैं। तो आप खुद परीक्षा दीजिए। स्कूलों में तो परीक्षा नहीं हो सकी कोरोना वायरस के चलते, लेकिन आप खुद अपना मूल्यांकन कीजिए। क्वेश्चन 126 आप पढ़ो और याद करो। मैं इनको बाद में हल कराऊंगा वीडियो के अंत में। 127 वाला आप देखो, कर सकते हो तो पॉज करते जाओ। उसके बाद में 128 वाला हल करके देखो। यदि आप फटाफट पॉज करके, थोड़ा सा आपको कष्ट तो सहना ही पड़ेगा, अभी मैं बताऊंगा क्यों कष्ट सहना पड़ेगा आपको। 129 यह देखो, पढ़ के हल करो। मैं अभी रिवीजन करवाते ही आपको ये सारे क्वेश्चन 20 सेकंड के अंदर हल करवा दूंगा, एक एक क्वेश्चन। तो 130 और उसके बाद में ये 142 2013 में आया हुआ क्वेश्चन हल करो आप। 143 हल करो। ये केवल rpsc first grade की बात नहीं, ये कोई से भी कंपटीशन एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आते हैं 11th class से संबंधित। 144 नंबर क्वेश्चन ये 2013 का आप देखो। उसके बाद में 145, 146, उसके बाद में 95 नंबर क्वेश्चन 2011 का हम हल करेंगे। और फिर ये क्वेश्चन नंबर 2015 में आया है तीसरा, उसको हल करेंगे। जो गति की व्याख्या और सदिशों से संबंधित क्वेश्चन मैंने टॉपिक वाइज अलग से लिए हैं। पांचवा क्वेश्चन हल करेंगे हम, सदिश से हैं, 2015 में आया हुआ है। और चौथा क्वेश्चन हम हल करेंगे, प्रक्षेप्य गति से हैं, 2015 में आया हुआ है। तो इन क्वेश्चनों की हल हम करेंगे।
तो मेरे साथियों, आज मंगलवार है, मैं हनुमान जी महाराज से आपके उत्तम स्वास्थ्य की कामना करता हूं। साथियों, आज इस चित्र को आप थोड़ा ध्यान से देखिए। इस चित्र से मैं आपको कुछ समझाने का प्रयास करूंगा। आप मेरे साथ 2 मिनट इस बात को ध्यान से समझिए। मैं क्या आपको समझाना चाहता हूं कि एक बार मूर्ति और जो ये मंदिर की सीढ़ियां होती है, इस मूर्ति और मंदिर की सीढ़ियों में बातचीत हुई। बातचीत क्या हुई? मंदिर की सीढ़ियों ने कहा कि ये जो आदमी है, ये जा रहे हैं, ये मेरे पर पैर रखते जा रहे हैं और मेरा कोई आदर सत्कार नहीं कर रहे हैं और तुम्हारे आगे हाथ जोड़ रहे हैं, तुम्हारे से मन्नत मांग रहे हैं, मन में तुम्हारे प्रति आस्था है, क्या कारण है? हम तो दोनों एक ही मैदान से, मतलब जो एक ही खान थी वहीं से ये पत्थर आए, जो कौन से सीढ़ियों वाले आए, और वहीं से ही ये जो पत्थर है वो मूर्ति का आया। तो हम दोनों एक ही खदान से आए, एक ही परिस्थितियों से हम उत्पन्न हुए, फिर क्या कारण है कि ये जो आपके लोग आ रहे हैं, भक्त आ रहे हैं, वो सीढ़ियों का तो आदर कर नहीं रहे हैं और आपके आगे हाथ जोड़ रहे हैं। तो मूर्ति ने क्या जवाब दिया? मूर्ति ने कहा, सीढ़ियों के पत्थर से कहा कि जिस टाइम कलाकार मूर्तिकार हथौड़े की चोट लगा रहा था ना हमको खदान से निकालकर, तो सीढ़ियों से कहा कि जब सीढ़ियों वाले पत्थर ने क्या कहा कि नहीं नहीं नहीं, मेरे से तो चोट सहन नहीं हो सकती, मेरे को तो इसी हालत में छोड़ दो, मैं तो सहन कर ही नहीं सकता बिल्कुल भी। और जब मेरे पर चोट पड़ रही थी ना, धीरे धीरे छोटी छोटी तरह तरह की मतलब चोटें गिर रही, मैंने कुछ नहीं कहा, मूर्तिकार के हाथों में मैंने सौंप दिया और जैसा उसने रूप दिया और उसने मेरे पर बहुत सारी चोटें डाली, तब जाके मतलब आज लोग मेरे आगे हाथ जोड़ रहे हैं, मेरे प्रति आस्था रख रहे हैं। और तूने जिस टाइम चोट खाने की बारी हुई, संघर्ष करने की बारी थी, उस टाइम मेहनत करने की जब आपकी बारी थी, उस टाइम तूने मना कर दिया था कि मैं और चोट ज़्यादा खाने के लिए तैयार न हूँ। यही कारण है कि ये जो लोग हैं तो सीधे पैर रख के जा रहे हैं और मेरे आगे हाथ जोड़ रहे हैं। तो विद्यार्थियों, मैं आपसे कहना चाहता हूँ, मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपको सूरज की तरह यदि चमकना है तो उसकी तरह आपको जलना तो पड़ेगा। आपके सामने दो ऑप्शन है। एक ऑप्शन आपके पास में क्या है कि जो आपके टारगेट से रिलेटेड वीडियोज है, चाहे मेरे देखो या नहीं देखो, मैं आपको बाध्य नहीं करता हूं, किसी के देखो, चाहे आप टारगेट से संबंधित जो वीडियोज है वो देखोगे तो आपके माइंड में थोड़ी तकलीफ होगी, लेकिन बाद में आपकी लोग वाह वाह करेंगे, आपका आदर सत्कार होगा, आप अपने जीवन में सफल माने जाओगे और लोग आपको रोल मॉडल मानेंगे। और यदि आपने आपके टारगेट से संबंधित वीडियोज नहीं देखे, मतलब फालतू के देखे वीडियोज, टाइम को वेस्टेज किया, तो यही जो आपको एक आपका मनोरंजन तो होगा। मैं कहता हूं आप मनोरंजन कीजिए, मनोरंजन नहीं, मनोरंजन तो आपका होगा, लेकिन फिर आपको तकलीफ होगी। यहां आपके माइंड को तो एकदम अच्छा लगेगा, माइंड को अच्छा लगेगा, बिल्कुल अच्छा लगेगा, मैं भी मानता हूं, लेकिन बाद में जो आपको हासिल होगा वो कोई आदर सत्कार नहीं मिलेगा। आपकी जिंदगी, आप फिर कहोगे कि कुछ अच्छा नहीं हो रहा है। तो आप इस बात को प्रेरणा के रूप में लेते हुए तैयारी कीजिए। संघर्ष आपको करना पड़ेगा, गर्मियों में आपको तपना पड़ेगा, मेहनत रूपी चोटें आपको खानी पड़ेगी। तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। यदि ये वीडियो आपको किसी के माध्यम से मिला है या आप इस YouTube channel पर नए हो तो इस YouTube channel को आप तुरंत सब्सक्राइब करो, लाइक करो, वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, कमेंट करो, यदि आपके कोई सुझाव है तो कमेंट करो, और यदि आप अपने दोस्तों की हेल्प करना चाहते हो तो इस वीडियो को आगे शेयर करो। और तो चलते हैं हम बिना टाइम लगाए। आज का हमारा वेक्टर के बारे में पहले हम बात करते हैं, फिर Description of motion के बारे में बात करेंगे। वेक्टर, इसमें पहले तो आपको ध्यान में रखना है कि स्केलर क्वांटिटीज कौन सी होती है, अदिश राशियां कौन सी होती है, द्रव्यमान, आवेश, दाब, ये अदिश राशियां होती है जिनका मतलब परिमाण तो होता है लेकिन दिशा नहीं होती है, वो अदिश राशियां होती है। फिर हम बात करें सदिश राशियां कौन सी होती है, तो जिनका परिमाण और दिशा दोनों होती है और जो सदिशों के नियमों का भी पालन करती है। देखो मैं दो तीन नाम बोल रहा हूं, बहुत ये नाम में ही अपने आप में क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन बनता है कि करंट है, करंट का परिमाण भी है और दिशा भी है, लेकिन ये क्या I1 है, I2 current है, तो इसका रिजल्टेंट I थोड़ा ही होगा। ये सदिशों के नियमों का पालन नहीं करती है। तो ये सदिशों के नियम ही हमें पढ़ने हैं। तो सदिशों का नियम क्या है, पहला है किसी का यूनिट वेक्टर निकालना होना ए कैप, तो उसका वेक्टर बटा उसका मापांक। फटाफट रिवाइज करो, फिर हम क्वेश्चन करेंगे, ये आने चाहिए आपको।
उसके बाद में तो मेहनत करनी शुरू कर दो, फिर वेक्टरों को जोड़े ए प्लस बी, तो इसके आधार पर भी क्वेश्चन होगा। ए प्लस बी तो A x plus B x I cap, मतलब आई कैप वाले जोड़ दो, फिर गुणांक जे कैप वाले, फिर ऐसे कितने भी वेक्टर है उनको जोड़ दो। यदि उनका डॉट प्रोडक्ट निकालना हो तो ए डॉट बी का क्या होता है, यदि आई जे के में दे रखा हो तो A x B x A y B y, A का मापांक बी का मापांक cos theta, A dot B का सूत्र याद कर लो, ए का मापांक बी का मापांक कोस थीटा। चलो एक क्वेश्चन करवा देता हूं आपको। चलो 143 नंबर हम क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन क्या है कि यदि एक वेक्टर बराबर 2 i cap plus 4 j cap, B vector बराबर 5 i cap minus 7 j cap, C बराबर ए प्लस बी ओ को, तो सी का परिमाण ज्ञात करो। तो देखो जोड़ दो, यहाँ खुद भी करो ए और बी को, तो मैंने क्या कहा आई वाले जोड़ दो, 5 और 2 कितने हुए, सी वेक्टर जोड़ है तो सी क्या हो जाएगा, ये 5 और 2 7 आई कैप। उसके बाद में इनको जोड़ो, 4 माइनस 7 माइनस का 3 जे कैप। मापांक कैसे निकालते हैं, मापांक निकालते हैं 1 एक्स स्क्वायर प्लस बी, यानी इनका स्क्वायर कर दो, इनके परिमाण पूछा है तो 7 का स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर कितना हो गया, यह हो गया 49 प्लस ये 9, तो √58। तो ये आपने rpsc first grade का एक क्वेश्चन हल कर दिया। चलो एक और करवा देता हूँ 142 वाला, फिर हम रिवीजन पर चलते हैं। दो सदिश राशियों का योग और अंतर परिमाण में समान हो तो उनके बीच का कोण ज्ञात करो। आप देखो कल भी मैंने पिछले पार्ट में बताया था, ए का मापांक और इनका जो अंतर है ना वो बराबर है भाई, वर्ग तो कर सकते हो ना, दोनों और वर्ग कर दो, तो A square plus B square plus क्या आएगा, मापांक में 2a dot B आएगा, ए डॉट बी। ऐसे ही इधर वाला खोलोगे तो क्या आएगा, कलर चेंज कर लेता हूँ, ये लो, तो माइनस वाला A square plus B square minus 2a dot B, इतना तो आप समझते हो, यहाँ थोड़ा मेरे पास में जगह नहीं है, लेकिन जब बराबर करोगे तो यह तो कट जाएंगे, और इनको जब ये 4a dot B बराबर क्या आएगा, 0 आएगा, और ए डॉट बी बराबर वापिस आपके पास में 0 आएगा। इसका मतलब क्या है, ए डॉट बी 0 कब होता है, जब थीटा का मान कितना होता है, यानी थीटा का मान है 90 डिग्री होता है, तब क्या होता है, ए डॉट बी का मान है 0 होता है, यानी ए का मापांक बी का मान कोस थीटा बराबर 0, तो कोस थीटा बराबर 0, थीटा का मान 90। तो आपने ये भी कर दिया। चलो ये तो मान लो किस साल में आया, 13 में आया। अब First grade की तैयारी करने वाले ध्यान से, अब अभी मैंने जो करवाया वो 13 में आया, 18 में कौन सा आया, वही आ गया। दो सदिश ए और बी हो, ए प्लस बी का मापांक ए में हमेशा सत्य होगा। तो एक ही ऑप्शन है, हमेशा सत्य कब होता है, जब ए और बी लंबवत होते हैं ना, थीटा बराबर जब 90 डिग्री होता है तो उसका मापांक ए प्लस बी का मापांक और ए माइनस बी का मापांक क्या होता है, वो हमेशा ही बराबर होता है। ये इसका दूसरा ऑप्शन आपने 20 सेकंड के अंदर कर दिया, आपका टाइम बच गया। तो आप प्रैक्टिस करो, 3000 वैकेंसी निकली हुई है First grade वाले, तो वैकेंसी होगी, अभी से तैयार करो। आप स्कूल में पढ़ाओगे ना तो भी आपको आनंद आएगा। पढ़ाने का जो तरीका है ना वो भी चेंज कर दो कि हमें इसलिए पढ़ा रहे हैं ताकि ऐसे क्वेश्चन बहुत बड़े बड़े एग्जाम में आ रहे हैं। अब देखो आगे ए क्रॉस बी कैसे निकालते हैं, 11th वाले ध्यान से सुन लो भाई। आज अगला वीडियो आएगा, अभी टो बराबर आर क्रॉस एफ आने वाला है। मैं द्विध्रुव के कारण जो आपको बल आघूर्ण वाला डेरिवेशन कराने वाला हूं, तो समझ लेना किस प्रकार से वेक्टर वाले हैं। तो ये सूत्र है आई जे के लिख देना, और उसके बाद में पहले वेक्टर के जो आई के गुणांक है जे के एक्स ए वाई ये A Z B X B Y B Z, तो ये फॉर्मूला आपको ये सारणी हल करनी आनी चाहिए। ए बराबर आपको दे दिया। उसके बाद में किसी भी सदिश का परिणामी सदिश आर बराबर root P square plus Q square, ये साइड में लिखे हुए हैं, आए हुए एग्जाम rpsc के लिखे हुए हैं। परिणामी सदिश आर बराबर root P square plus Q square plus 2 PQ cos है थीटा। किसी दो सदिशों का परिणामी इस प्रकार पी इस दिशा में हो, क्यू ऐसे हो, तो रिजल्टेंट ऐसे निकलेगा। फिर टेन अल्फा यानी परिणामी की जो दिशा होगी वो कैसे होगी, लंबवत घटक क्यू साइन थीटा बट्टा पी प्लस है क्यू कोस थीटा। चलो एक क्वेश्चन करवा देता हूँ आपको। क्वेश्चन नंबर 2015 में आया हुआ है First grade में। क्या कह रहा है, पांचवा क्वेश्चन कह रहा है किसी कण पर दो बल, एक एफ लग रहा है और दूसरा भी क्या लग रहा है, एफ लग रहा है, इनका जो रिजल्टेंट है वो भी क्या है, एफ है, तो दोनों बलों के मध्य कोण ज्ञात करो। तो कैसे ज्ञात करोगे विद्यार्थियों, कितना इजी क्वेश्चन पूछ लिया। देखो आर स्क्वायर बराबर A square plus B square plus 2ab cos theta.
उसके बाद में आर का मान भी F square F A B F square plus F square plus 2 F square cos theta. तो ये एफ स्क्वायर से एफ स्क्वायर कैंसिल हो गया, इधर ले आओ तो ये आएगा आपका, हल करोगे तो कोस थीटा बराबर माइनस का 1/2। कोस थीटा बराबर माइनस 1/2 कब आएगा, कोस 120 का जो मान होता है वही एक, तो माइनस 1/2 होता है। आंसर क्या आ गया विद्यार्थियों, तो दो सदिश बल बराबर और उनके बीच में यदि 120 डिग्री का कोण होगा ना, इनके बीच में 120 का, तो इनका रिजल्टेंट क्या होगा, एफ ही होगा। तो आप फटाफट कर सकते हो, ऐसा क्वेश्चन आ गया, ठीक है ना। तो चलो फिर आगे बढ़ते हैं। तो दिक कोज्याएं क्या होती है, दिक कोसाइन का मतलब क्या होता है, मान लो कोई भी वेक्टर है वो एक्स एक्स से अल्फा कोण बना रहा है, वाई एक्स से बीटा बना रहा है और जेड एक्स से गामा बना रहा है, तो cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma बराबर है 1। और अभी मैंने करवाया था इस कॉन्सेप्ट बराबर ए डॉट बी, तो दो सदिश लंबवत होंगे यदि ए डॉट बी बराबर क्या हो, 0। चलो एक क्वेश्चन करवा देता हूँ आपको इस कॉन्सेप्ट पर है। क्वेश्चन आपको करवाता हूँ 2011 में आया हुआ 95 नंबर क्वेश्चन, 2 नंबर का। देखो कैसे निकालोगे। ये कह रहा है कि x का मान ज्ञात करो, x का मान ज्ञात करो जिसके लिए दो सदिश a बराबर ये और b बराबर ये, तो परस्पर लंबवत होंगे। तो अभी अभी मैंने बताया है दो सदिश लंबवत कब होते हैं, जब ए डॉट बी क्या होता है 0। इनका डॉट प्रोडक्ट निकाल दो, 5 गुणा 4 कितना 20 प्लस 2 इंटू एक्स 2x, उसके बाद में माइनस 4 माइनस 5 तो प्लस का 20 बराबर क्या होना चाहिए 0। 20 20 40, उधर जाएंगे माइनस 40, तो 2x बराबर माइनस 40, 2 का भाग लगा दो माइनस 20, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा माइनस 20 आ जाएगा। ज़्यादा फास्ट बोल रहा हूँ, वीडियो धीरे कर सकते हो, यूट्यूब में ऑप्शन होता है कितना भी फास्ट फास्ट रिवीजन करना चाहते हो, फास्ट फास्ट धड़ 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 ऐसे भी पढ़ सकते हो, और धीरे धीरे भी वो आवाज़ स्पेशली आएगी, है ना, तो कैसे भी पढ़ सकते हो आप। यूट्यूब आपको वो दिखाता है जो आप देखना चाहते हो, और टीवी आपको वो दिखाता है जो टीवी दिखाना चाहता है, तो यूट्यूब बेस्ट है। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए, तपना तो पड़ेगा, है ना, मूर्ति जैसा बनना है ना आपको। तो देखो औसत चाल के बारे में सूत्र याद रख लो, S2 minus S1 बटा T2 minus T1। जब किसी वस्तु की गति में केवल एक निर्देशांक बदले तो उसे एक विमीय, दो बदले तो द्विविमीय, तीन बदले तो त्रिविमीय। और यदि आपको अवकलन के पदों में अवकलन के सूत्र वगैरह याद कर लेना भाई, वो तो बहुत सारे किताब में से आज खोल के अवकलन के सूत्र पढ़ लेना, काम आएंगे आगे। v बराबर dx बटा dt। यदि देखो यदि आपका विस्थापन में परिवर्तन होता है तो वेग, वेग में परिवर्तन होता है तो त्वरण है। तो v बराबर dx बटा dt। तो फिर हमने dv by dt a निकालने का, अब इस कॉन्सेप्ट पर क्वेश्चन आता है भाई बार बार है। देखो a बराबर त्वरण निकालना पड़ता है ना, तो इसको बोलते हैं जैसे dx से ऊपर नीचे आप मल्टीप्लाई कर दो dv बटा dt से, तो ये dv बटा dx तो साइड में रख लो, dx बटा dt क्या होता है वेग। तो त्वरण का ये जो सूत्र होता है v बराबर dv बटा dx। मैं आपको एक क्वेश्चन करने के लिए देता हूँ, आप आंसर है ना कमेंट बॉक्स में लिखिए, तो देखता हूँ कि कौन सा कंपिटिटर है वो इसका सही आंसर देता है। तो ये क्वेश्चन अभी देता हूँ आपको इस सूत्र पर। तपना तो पड़ेगा, जलना तो पड़ेगा, तो सफल होना है ना। तो क्वेश्चन नंबर 99 दे रहा हूँ आपको, ये 2011 का, खुद को करने के लिए थोड़ी हिंट दे देता हूँ। 0.5 kg द्रव्यमान का एक कण v बराबर a x की घात 3/2 x के वेग से रेखीय गति करता है, जहां a बराबर 5 ये मात्रक दे रखा है। इसका x बराबर 0 से x बराबर 2 तक इसके विस्थापन कुल बल ज्ञात करना है। तो बल F बराबर होता है ma। अब a बराबर मैंने सूत्र लिखा है आपको क्या, v dv बटा dx। ये देख लो v की वैल्यू दे रखी है, x के सापेक्ष आपको अवकलन करना है। उसके बाद में आप a निकाल लो इस सूत्र से, ma में रख देना। ये कल मैं करा दूंगा आपको, आज आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखना है, कौन कौन सही उत्तर देता है उनका फिर कल नाम लेऊंगा मैं कि इन्होंने सही नाम उत्तर लिख के बताया है। क्वेश्चन नंबर 99, क्वेश्चन नंबर ऐसे लिख देना 99 और फिर उसका आंसर लिख देना। देखते हैं कौन सही इसका जवाब देता है। हिंट आपको दे दिया, फिर वीडियो लंबा हो जाएगा। कंसेप्ट सारे क्लियर करने हैं हमें Description of motion और वेक्टर के। तो अब देखते हैं यूनिफॉर्म एसिलरेटेड motion.
एक समान त्वरित गति के बारे में हम बात करते हैं। तो ये गति के समीकरण याद रख लो, v बराबर u plus a t, s बराबर u t plus half a t square, v square बराबर u square plus 2as। बहुत क्वेश्चन आते हैं बच्चों, बहुत क्वेश्चन आते हैं इस पर। जितनी प्रैक्टिस करोगे, nवें सेकंड में तय की गई दूरी का सूत्र है SN बराबर u plus 1/2 a into 2n minus 1। बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये। तो उसके बाद में चलो मैं इस पर एक करवा ही देता हूँ, तीन सूत्रों पर एक आपको प्रैक्टिस करवा देता हूँ। चलो हम 2015 का क्वेश्चन नंबर 3 करते हैं। तो ये क्या कहता है, यह कह रहा है कि एक कण प्लस एक्स दिशा में नियत त्वरण से गति कर रहा है, ठीक है, ए इसका कांस्टेंट है, और वो जो गति के समीकरण है ना वो तभी लगेगी जब आपका त्वरण क्या है, कांस्टेंट है, वरना नहीं लगेगा। नियत त्वरण से गति कर रहा है। यदि x बराबर 5 पर है, सपोज करो ये x बराबर यहाँ से 5 पर था, 5 पर इसकी चाल 10 मीटर पर सेकंड है, तो इसका जो प्रारंभिक वेग क्या है, प्रारंभिक वेग है वो u बराबर कितना है, 10 मीटर पर सेकंड है। t बराबर 2 सेकंड पश्चात, t का मान कितना है, 2 सेकंड पश्चात ये x बराबर 65 पर चला जाता है, x बराबर है 65 मीटर पर चला जाता है। त्वरण ज्ञात करो। क्या कहना चाहता है, ध्यान से समझो विद्यार्थियों, बहुत इजी क्वेश्चन है, इसने आपको बेवकूफ बना दिया। क्या बना दिया, ये 5 पर था, 65 तक गया, s बराबर कितना हुआ, 60 हुआ, यानी विस्थापन इसने कितना तय किया। अब लगा दो s बराबर ut plus 1/2 at square, है ना। जब 11th class में थे हमें बहुत अच्छा लगता था, ऐसे बोलते थे। तो s बराबर ut plus a, तो s का मान कितना है, s का मान 60। प्रारंभिक वेग कितना था, प्रारंभिक वेग 10 गुणा टाइम कितना था, 2 प्लस 1/2 a गुणा टाइम का स्क्वायर 4। अब मैं आप कॉपी में हल करिए, मैं आपको आंसर बता देता हूँ। ये यहाँ कट के 2a बचेगा, 10 दूनी 20, इधर पक्षांतरण हो जाएगा, तो पक्षांतरण हो जाएगा तो ये हो जाएगा आपका, इसके ऊपर ही लिख देता हूँ, पक्षांतरण होके ये इधर आएगा, 60 में से 20 गया 40 है, और उधर बचेगा आपका 2a। Value रखनी है विद्यार्थियों, a बराबर आ जाएगा आपका 20 है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। कौन सा ऑप्शन है, ये रहा। कौन सी समीकरण लगानी है दोबारा बता देता हूं, कंफ्यूजन एक ही चीज करेगी। एस क्या है 60, एस बराबर यू कितना है, यू आपका ये रहा प्रारंभिक चाल 10, तो ut time कितना है 2 सेकंड प्लस 1/2, 1/2 ए हमें ज्ञात करना है, टाइम दे रखा है, हल कर लेना है, बहुत इजी है, है ना। कंसेप्ट क्या है विद्यार्थियों, कंसेप्ट रटो, समझ लो, समझा तो है ही, मैं तो रटवाने आया हूं। निरपेक्ष गति तो वेग पलट कर लगा दो, आर डैश बराबर are minus are zero और we dash बराबर we minus ji zero. इसका मतलब क्या है, वेग पलट के लगा दो। ये कैसे लिखा मैंने, मैंने कहा कि ये जो कार है, ये ए कार है, वो 80 की स्पीड से चल रही है, इसके आगे एक दूसरी कार है बी, वो चल रही है 60। बी के सापेक्ष ए का वेग पूछे, बी के सापेक्ष ए का वेग पूछे, तो जो जिसके सापेक्ष पूछ रहा है वेग पलट के लगा दो, यानी इसको ऐसा लगेगा जैसे बी के सापेक्ष बी में बैठा हुआ व्यक्ति ए को किस हिसाब से दिखेगा, तो ए वाला जो वेग है ना वो जो सापेक्ष पूछ रहा है इसके पलट के लगा दो। ये आईआईटी में हम जब तैयारी कर रहे थे कंपटीशन एग्जाम की, तब हमारे आशुतोष जी सर इस प्रकार से बताया करते थे। तो 80 में से 60 निकाल दो, कितना आ जाएगा, ये उनका फॉर्मूला था 20। अब इस आदमी को ये 20 की स्पीड से इधर आता हुआ नजर आएगा। चलो इस पर एक कम करते हैं, न्यूमेरिकल करते हैं। 2018 का क्वेश्चन नंबर 127 देख लेते हैं। देखो ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है दो समांतर रेल पटरियां उत्तर दक्षिण दिशा में है, ये मान लो नॉर्थ है और ये साउथ है, समांतर रेल पटरियां हैं। एक रेलगाड़ी ए उत्तर दिशा में 15 की स्पीड से जा रही, 15 मीटर पर सेकंड से जा रही है। यहाँ पर ए जा रही है कितनी स्पीड से, 15 से दक्षिण। उसके बाद में दूसरी रेलगाड़ी बी दक्षिण दिशा में 25 मीटर पर सेकंड की चाल से गतिमान है। ये बी है वो 25 से है, ठीक है, चाल से गति विपरीत दिशा में। फिर रेलगाड़ी ए की छत पर गति की विपरीत दिशा में रेलगाड़ी ए के सापेक्ष 5 मीटर पर सेकंड के वेग से, इसके सापेक्ष ए पर 5 मीटर पर वेग से दौड़ते हुए एक बंदर का वेग क्या होगा जो पृथ्वी पर खड़े व्यक्ति द्वारा देखा जा सकता है। देखो ये कंफ्यूजन कर दिया आपको, बहुत इजी है। मान लो ये एक रेलगाड़ी ए जा रही है, बी तो आपको बावला बनाने के लिए दिया है, बी का कोई मतलब भी नहीं है, बी पर बंदर नहीं है, बी पर कोई आदमी नहीं है, बस जा रही है, बहुत सारी दुनिया में जाती रहती है, हमें उस पर परवाह नहीं रखनी चाहिए, हमें कंसंट्रेशन रखना है, हमें ए पर रखना है। ठीक है, ये उत्तर की ओर जा रही है 15 की स्पीड से, इस पर एक बंदर है, इसके सापेक्ष 5 की स्पीड से इधर जा रहा है, तो भाई यहाँ खड़ा व्यक्ति है उसको क्या दिखेगा, इन दोनों का अंतर ही तो दिखेगा। 15 माइनस 5, ज़्यादा स्पीड किसकी है, रेलगाड़ी ए की, वो उत्तर की ओर जा रही है, 15 में से 5 10, तो 10 कौन से ऑप्शन में, 10 उत्तर की ओर, 10 उत्तर की ओर थोड़ा, तो यहाँ से 10 मीटर पर सेकेंड उत्तर की ओर, ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बहुत कॉमन सेंस का क्वेश्चन है ये, बहुत बड़ा क्वेश्चन बनवा दिया है ना। अब ये 12th वाले विद्यार्थी नाराज हो सकते हैं भी कि गुरुजी क्या कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा न्यूमेरिकल करवा रहे हैं। तो चलो पहले आपको रिवीजन करवा देता हूँ, फिर आप न्यूमेरिकल का रिवीजन करके आप चले जाना। कंपटीशन वाले विद्यार्थी क्या करेंगे, उनको तो भाई हल करना पड़ेगा, उनको तपना पड़ेगा ना, तब तो आप ही लो ठीक रहेगा, आपको भी आगे सक्सेस होना है। तो भाई प्रक्षेपीय गति जानते तो वही कि किस प्रकार से प्रक्षेपीय गति, जैसे मान लो ये एक्स एक्स है, ये वाई एक्स है, यहाँ से एक कोई गेंद को फेंक दिया, प्रारंभिक वेग u है, ये प्रारंभ से थीटा कोण बना रही है, इसका क्षैतिज घटक u cos theta हमेशा कांस्टेंट रहता है, है ना। तो ये अधिकतम ऊंचाई h होगी, ये वापिस यहाँ तक आएगा, r range होगी। तो आपको तो मैं y बराबर क्या याद रखना है, 2011 में देख लेना, क्वेश्चन आया हुआ है, y बराबर x tan theta minus का g बटा 2 u square cos square theta into x square. बोलते जाओ लिखते जाओ तभी ये काम की बात होगी। डेरिवेशन तो करवाया है 11th class में आपको, कैसे y बराबर x tan theta, दोबारा बोल देता हूँ, माइनस का g बटा 2 u square cos square theta into x square. ये परवलयकार पथ होगा, परवलय की समीकरण है y बराबर एक्स स्क्वायर वाला। उसके बाद में अधिकतम ऊंचाई h maximum पूछे जाए आपसे, अधिकतम ऊंचाई का ये सूत्र थीटा बराबर जब 90 डिग्री पर फेंके तो अधिकतम ऊंचाई होगी you square बटा 2g, you square ऐसे ऊपर की ओर जाए ना, अधिकतम क्या कहाँ तक जाती है, you square बटा 2g। उसके बाद में ये कंसेप्ट है, एक एक अधिकतम परास कब होती है, ज़्यादा से ज़्यादा दूर तक आपको फेंकने हैं तो आप थीटा बराबर 45 पर फेंको, ज़्यादा से ज़्यादा दूरी जाएगी। You square बटा 2g होती है जब थीटा बराबर कितना हो, 45 डिग्री हो। एच मैक्सिमम और आर मैक्सिमम में क्या रिलेशन होता है ये देख लो, u square by 2g और ये you square by जी है। एच मैक्सिमम और आर मैक्सिमम में रिलेशन होता है, एच मैक्सिमम बराबर आर मैक्सिमम बटा 2।
फिर हम आगे बढ़ते हैं, परास कैसे निकालेंगे? परास निकालेंगे हमें, देखो आर बराबर वेग गुणा समय, तो you cos theta गुणा टी, तो you cos theta क्षैतिज घटक है और उसके बाद में टी उड्डयन काल है 2u sine theta बटा जी। तो इसका देखो आर बराबर रट लो क्या होता है, रेंज होती है u square sine 2 theta बटा जी, थीटा 2 थीटा थीटा बराबर यानी u square sine 2 theta बटा जी। रेंज का फॉर्मूला आपको याद रखना ही पड़ेगा, वरना अभी एक मैं क्वेश्चन कराऊंगा वो आपसे होगा नहीं। H u square sine square theta बटा 2g याद कर लो, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, न्यूमेरिकल करना है तो एच बराबर जो अधिकतम हाइट है u square sine square theta बटा 2g याद हो गया होगा। उसके बाद में यदि टेन थीटा बराबर इनमें रिलेशन निकाले तो टेन थीटा निकालना हो तो 4 गुणा हाइट अपॉन रेंज, ये रट लो, सूत्र व्युत्पन्न तो करवाना होता ही है, लेकिन इस पर क्वेश्चन आता है टेन थीटा बराबर 4 गुणा हाइट बटा रेंज। टी बराबर क्या होता है, टी बराबर 2u sine theta बटा जी। चलो इस पर एक न्यूमेरिकल कर ही लेते हैं। 2013 में आया हुआ क्वेश्चन नंबर 145 देखो, 145 क्या कहता है, एक प्रक्षेप्य के लिए अधिकतम ऊंचाई, एक प्रक्षेप्य के लिए अधिकतम ऊंचाई और उड्डयन काल में संबंध h बराबर nt square दे रखा है, तो n का मान जी गुरुत्वीय त्वरण है, तो वही निकालो, दोनों का सूत्र लिखो। h का व्यंजक, हाइट का मैंने क्या बताया अभी अभी याद है क्या है, हाइट का व्यंजक u square sine square theta बटा 2g लिख दिया ना। उसके बाद में n का मान, आवर्तकाल उड्डयन काल का मैंने क्या बताया, 2u sine theta बट्टा जी, उसका कर दो होल स्क्वायर है, बहुत इजी है। तो जब इसको हल करोगे, मैं कलर चेंज करके इसके ऊपर ही लिख देता हूँ, और तो मेरे पास में देखो हल करोगे ना तो वर्ग करोगे, इतना तो आप समझदार हो, वर्ग होगा you square से you square जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा से साइन स्क्वायर थीटा जाएगा, यहाँ जी स्क्वायर से एक जी जाएगा, उसके बाद में 2 का 4 बच जाएगा, तो यहाँ बटा में 2 है, तो ये क्या हो जाएगा, इधर बचेगा आपका 1/2 इस साइड में, और इस साइड में बचेगा कितना, 2 का वर्ग 1 तो 4 बच जाएगा, और उसके बाद में 1 बच जाएगा आपका n और 1 बच जाएगा g। तो इसको हल करो तो क्या आया हमारे पास में, हमारे पास में आया 1/2 बराबर है 4n बट्टा जी, तो ले जाओ पक्षांतरण कर दो, तो एन बराबर क्या आ जाएगा, जी बटा 8 आ जाएगा भाई। जी बटा 8 कौन से में, अरे भाई ज़्यादा परेशान मत होइए, मैंने क्या लिखा क्या नहीं, घबराइए मत उस चीज़ से। अरे एच का फॉर्मूला लिख दो और उसके बाद में एन गुणा में रहने दो, टी का फॉर्मूला लिख दो, हल कर लो, बाकी कट जाएगा। एन का मान क्या आ जाएगा, जी बटा 8 आ जाएगा बस। चलो लगते ही एक क्वेश्चन कर लेते हैं गति का नियम का। क्या कहता है, टेबल कवर को टेबल पर रखी प्लेटों को गिराए बिना खींचा जा सकता है। ये कथन है कि एक जैसे मान लो टेबल पर गिलास रखी हुई है और जोर से वो कवर खींचे तो ये कौन सा नियम होगा, ये जड़त्व होगा। जैसे मान लो गिलास पर एक कागज रख के उस पर सिक्का रख के कागज को जोर से ऐसे चोट लगाए, कागज आगे सिक्का नीचे, डाली को हिलाने से फल नीचे गिरते हैं। कौन सा नियम? पहला तो बात करता है जड़त्व का, उसके बाद में दूसरा क्या कहता है, ये बात तो एकदम सही है, किया जा सकता है। फिर क्या कहता है ये, प्रत्येक क्रिया की समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है। मैंने कूलाम का बल नियम सदिश निरूपण आपको समझाया था, F21 बराबर माइनस का F12, क्रिया के समान, दोनों बातें तो एकदम सही है। ये तो आपका प्रथम नियम है गति का, ये दूसरा नियम है, ये सॉरी तीसरा नियम है। तो अब देखो इसमें ऑप्शन कौन सा होगा, ए और आर दोनों सत्य है, लेकिन आर ए की व्याख्या तो नहीं कर रहा है। यदि जड़त्व वाले बात करता है कि यदि कोई वस्तु स्थिर अवस्था है तो स्थिर अवस्था में रहना चाहती है, गतिशील अवस्था में गतिशील ही रहना चाहती है जब तक उस पर कोई बाह्य बल ना लगाया जाए, तो ये बात तो है नहीं दूसरे कथन में, तो इसका मतलब कारण में है नहीं, तो ये इसका चौथा ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। चलो उसके बाद में हम थोड़ा सा वर्तीय गति में ओमेगा बराबर याद रख लो क्या होता है, कोणीय वेग बराबर रेखीय वेग में परिवर्तन की दर है, ओमेगा बराबर है dv बटा dt। और थीटा बराबर क्या होगा, ये जो कोणीय विस्थापन होगा थीटा बराबर है, ये क्या हो जाएगा ओमेगा इंटू टी। ये याद रखो। V बराबर क्या रिलेशन होता है रेखीय वेग और कोणीय वेग में, रट्टा मार लो बहुत जगह काम आएगा। V बराबर आर ओमेगा, V बराबर आर ओमेगा. उसके बाद में स्पर्शीय वेग निकालना हो तो dv बटा dt। उसके बाद में v की जगह आर ओमेगा रख दो तो आर बराबर डी ओमेगा बटा dt। कोणीय वेग में तो ये जो परिवर्तन की दर है ये क्या हो जाएगी, रेखीय त्वरण, ये आपका कोणीय त्वरण हो जाएगा। तो रेखीय त्वरण ए टी बराबर आर अल्फा, ये याद रख लो, रेखीय त्वरण बराबर, इनमें रिलेशन हो गया रेखीय और कोणीय में ए बराबर आर है अल्फा। अभिकेंद्रीय त्वरण की बात करें तो ये आपका क्या हो जाएगा, A बराबर we square बट्टा आर, बहुत बड़ा डेरिवेशन है, हमने व्युत्पन्न किया 11th class में। तो आर बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ से v बराबर आर ओमेगा रख दो, v बराबर आर ओमेगा रखोगे तो ये हो जाएगा आर स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर बट्टा आर, एक आर आर ओमेगा स्क्वायर, तो ये आ जाएगा आपका v बराबर आर ओमेगा रखने से a बराबर we square, अभिकेंद्रीय बल mv square बट्टा आर इसी से आता है, तो F बराबर ma से, तो ये हो जाएगा। उसके बाद में यदि हम बात करें क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर तल में वृत्तीय गति की बात करें तो कुछ यदि हम ये जो कोण है यहाँ पर ये कोण थीटा है, डेरिवेशन बहुत बड़ा डेरिवेशन है ये, यहाँ कोण थीटा है तो इसके घटक करेंगे, यहाँ T cos theta T sine theta T sine theta है, वो क्या करेगा अभिकेंद्रीय बल देगा mv square बटा आर, टी कोस थीटा इसके बाहर को कंट्रोल करेगा mg, तो टी इनको हल करेंगे तो वर्ताकार पथ पर इस प्रकार इस चित्र में v बराबर रूट r g tan theta, और उसके बाद में आवर्तकाल क्या होगा, चक्कर 2 pi root L cos theta, L धागे की लंबाई, L cos theta बटा जी अंडर रूट के अंदर, तो ये याद रख लो। इसी प्रकार यदि ऐसे ऊर्ध्वाधर तल में ऐसे गति हो रही है तो बी पॉइंट जो बॉटम पर है उसमें टेंशन का जो तनाव होगा धागे में वो क्या हो जाएगा, ये डेरिवेशन है m into we square बटा आर प्लस का जी, और टॉप पर बिंदु ए होगा वहाँ टेंशन क्या होगा धागे में m बराबर we square बटा आर माइनस का जी। ये कंसेप्ट आपको क्लियर करना है। उसके बाद में हम बात करेंगे, तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने क्या क्या अध्ययन कर लिया, मोशन इन वन डायमेंशन उनके सूत्रों का अध्ययन कर लिया। आप एक बार पुनः उनको रिवाइज करते जाओ वीडियो की स्पीड धीरे करके, और ये सूत्र याद कर लो। और उसके बाद में हमने क्या किया, वेक्टर के बारे में जो इम्पोर्टेंट फॉर्मूले होते हैं इनके बारे में चर्चा की। कल हम घर्षण और गति के नियम, मतलब अगला जो लेक्चर नंबर 3 अपलोड होगा घर्षण, इनके बारे में अध्ययन करेंगे, वर्क एनर्जी पावर। इस प्रकार ये हमारी लंबी सीरीज चलती रहेगी, जुड़े रहिए मेरे साथ में, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। तो अब हम क्वेश्चन करते हैं। 126 नंबर क्वेश्चन देखिए जो आया, एक स्थिर लक्ष्य में जब एक गोली को दागते हैं तो 3 सेमी दूरी भेदने में आधा वेग खो देती है। 18 में आया, यदि इसकी गति में नियत प्रतिरोध हो तो ये विराम में आने से पूर्व x दूरी तय करती है, यहाँ x कितना है। देखो विद्यार्थियों, ये कहना क्या चाहता है कि ये कोई v वेग से प्रारंभिक u वेग से कोई वस्तु जब एक गोली को दागते हैं ये 3 सेमी दूरी भेदने में भेदते ही पहले प्रारंभिक वेग u है और 3 सेंटीमीटर जैसे ये चली तो इसका जो अंतिम वेग है ये हो गया u/2, आधा वेग, और नियत मंदन मान लो a है, आधा वेग खो देती है। इसकी नियत प्रतिरोध हो तो ये विराम में आने से, अब दूसरी कंडीशन क्या है, दूसरी कंडीशन है ये u/2 से चलेगी और उसके बाद में ये जीरो वेग होगी। पहले हम पहली कंडीशन लगाते हैं। पहली कंडीशन में हमने लगा दिया v² बराबर u² minus का 2as लगा दिया, तो v कितना है, अंतिम वेग u/2 हो जाता है। यानी वैसे तो आप कंपटीशन के विद्यार्थी हो तो आप समझ ही जाते हो संकेत को, यानी आपको करना क्या है, अंतिम वेग इसका पहली कंडीशन में बात कर रहा हूँ, आधा वेग खो देती है, मैं यहाँ तक ही बात कर रहा हूँ। यानी अंतिम वेग u² बटा 4 उधर से आ जाएगा माइनस का u² बराबर 2 गुणा ए गुणा ए, हमें त्वरण निकालना है, और s कितना है 3 सेमी, वैल्यू सेमी में दे रखी है, हम SI में चेंज नहीं करेंगे। ये हो जाएगा आपका कितना 2 3 6, और ये आपका माइनस में आएगा ए की वैल्यू, उसके बाद में ये हो जाएगा 3/4 u² और इधर हो जाएगा कितना, 3 से 3 कैंसिल कर दो तो ए आएगा माइनस का u² बटा 8। पहली कंडीशन से ए कितना आएगा, पहली कंडीशन से ए आएगा माइनस का u² बटा 8। दूसरी कंडीशन क्या लगाते हैं, अंतिम वेग 0, उसके बाद में प्रारंभिक वेग पहले आधा था तो u² बटा 4 और फिर माइनस का 2 इंटू ए की वैल्यू क्या रख देते हैं, ये रख देते हैं माइनस का क्या u² बटा 8, और कितनी डिस्टेंस चलता है ये x distance चलता है। इसको आप हल करो, इसको हल करेंगे तो ये प्लस का हो जाएगा और 2 से ये कैंसिल हो जाएगा आपका कितना, इसको हल कीजिए तो u² बटा 4 इधर ले आओ आप, इस साइड में ले आओ, u² तो कॉमन आके काट दो आप, इधर ले जाओ, क्या बचेगा 1 माइनस 4 माइनस का ये बचेगा आपके पास में माइनस का 1/4 गुणा x, ठीक है, और बराबर 0। देखो लिखने में थोड़ी तकलीफ होती है, है बहुत इजी। देखो क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन ये था कि भाई पहले u वेग से कोई आ रहा है, 3 सेमी चला, u/2, उसका वेग कम हो गया मंदन की वजह से, u/2 हो गया। उसके बाद में वो x semi चला तब वेग 0 हो गया। तो पहली कंडीशन लगा देंगे v square minus u square बराबर 2s लगा देंगे, त्वरण a निकाल दिया, क्या माइनस का you square बटा 8 आ गया। दोबारा लगा देंगे v square minus u square बराबर अंतिम वेग 0 हो गया, you square बटा 4 हो गया, यू बटा 2 प्रारंभिक वेग था, दो कंडीशन लगानी है और बराबर का ये आपका 2 गुणा ए की वैल्यू माइनस का you square बटा 8 रख देंगे, इंटू एक्स कर देंगे, तो यहाँ से क्या होगा, ये आपका हल करेंगे x बराबर 1 सेमी आ जाएगा। इसका जो उत्तर होगा वो क्या हो जाएगा, x बराबर 1 सेमी होगा। तो इस क्वेश्चन में क्या करोगे, दो कंडीशन लगाओगे, v square minus u square 2s का फॉर्मूला लगाओगे और इतना आप समझदार हो, इसका आंसर कितना हो जाएगा 1 सेंटीमीटर। उसके बाद में हमने दूसरा क्वेश्चन कर ही लिया था, क्या आंसर आया 10 मीटर पर सेकेंड, तो आपने पहले भी किया होगा। उसके बाद में 128 नंबर क्वेश्चन हमने कर लिया, आंसर आया क्या, ये लंबवत वाला। फिर ये क्वेश्चन देखो, कुछ रह जाते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 29 देखो, दो सदिश का परिमाण 7 और 3 है, निम्न में से कौन सा परिणामी का परिमाण नहीं हो सकता। देखो दो सदिश होते हैं, उनका सबसे ज़्यादा रिजल्टेंट क्या हो सकता है, दो का सबसे ज़्यादा a plus B हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता। और r बराबर सबसे कम क्या हो सकता है, रिजल्टेंट a minus B हो सकता है, न्यूनतम 180 डिग्री कोण होने, इससे कम नहीं हो सकता। तो जोड़ते जाओ, 7 और 3 है 10, 10 से ज़्यादा इसका कोई ऑप्शन ऊपर कोई ऑप्शन है नहीं। 7 माइनस 3 बराबर कितना होना चाहिए, 4, 4 से कम कोई ऑप्शन है ना, वो बल किसी भी हालत में हो नहीं सकता यहाँ पर। तो 4 से कम कौन है, 3 है, ऑलरेडी हो गया। बहुत से तरीके होते हैं, हमने इसको 20 सेकंड में कर दिया। उसके बाद में ये 130 नंबर गति के नियम का है, अभी मैं करवा देता हूँ आपको। ये क्या कहता है कि दोनों का मिलान करना है। मिलान क्या करेंगे, जब n बराबर mg हो, जो ऊपर की ओर जो बल लग रहा है, जो भार को संतुलित करे बराबर रहे, तो आपको पता है कि एक्स्ट्रा फोर्स नहीं लग रहा है, समान बल लगता है, तो त्वरण कांस्टेंट रहेगा, तो नियत वेग से ऊपर जाएगा। जब बल का मान ऊपर की ओर उठाने वाला जो बल है वो ज़्यादा रहेगा तो त्वरण रहेगा, तो ऊपर की ओर उत्थापक ऊपर की ओर बढ़ते वेग से गति करेगा, और उसके बाद में कम है तो वो घटते वेग से गति करेगा। तो एक के अंदर दो, एक के अंदर क्या होना चाहिए, दो होना चाहिए। एक के अंदर दो, तो हमने देखा एक के अंदर दो दूसरे ऑप्शन में ही है, बाकी ऑप्शन आपको देखने की आवश्यकता ही नहीं है। बाकी 2 1 और ये इसका दूसरा आंसर करेक्ट हो जाएगा।
फिर ये हो गया 142 हो गया, 143 भी हो गया। ये देखो 144, 144 कैसे करेंगे, 144 में क्या कह रहा है, 1 मीटर त्रिज्या के अर्धवृत्त पर गति करता हुआ कण ए से बी तक 1 सेकंड में जाता है, जैसा चित्र में दिखाया गया है, तो औसत वेग ज्ञात करो। यहाँ से यहाँ तक आया है तो वेग में क्या होता है, विस्थापन बटा ये हो जाएगा विस्थापन, विस्थापन कितना हुआ ए से बी 1 रे कितना हो गया, विस्थापन हो गया 2, और टाइम कितना लगा 1, 2 बटा 1, तो औसत वेग क्या हो गया, तो वेग हो गया आपका विस्थापन बटा समय निकालना। विस्थापन कितना हुआ ए से बी तक आने में 2 हुआ, टाइम कितना लगा 1, 2 मीटर पर सेकंड, जिसका आंसर है दूसरा करेक्ट हो गया, 20 सेकंड लगे ही नहीं। उसके बाद में ये हमने कर लिया था 95 नंबर क्वेश्चन भी हमने कर लिया बराबर, तीसरा क्वेश्चन भी हमने कर लिया था, पांचवा भी कर लिया। और उसके बाद में ये एक फुटबॉल खिलाड़ी एक गेंद को क्षितिज से 37 डिग्री के कोण पर 20 मीटर पर सेकंड की गति से ठोकर मारता है। गेंद के एक ऊर्ध्व तल में गेंद की क्षैतिज परास निकालनी है भाई, गेंद की क्षैतिज परास निकालनी है। ये आर बराबर क्या सूत्र होता है, u square sine 2 theta बटा जी। तो सीधा सीधा सूत्र लगाना है, जी का मान 10 है, यू का मान 20 है, तो 20 गुणा 20 बटा उसके बाद में जी का मान कितना है 10, साइन 37 दे रखा है। तो इसको आप 2 साइन थीटा कोस थीटा में चेंज करके वैल्यू लिखनी पड़ेगी। आपके लिए कमेंट बॉक्स में ये क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ, चलो इसको हल करते हैं। तो आपको इसमें क्या सूत्र लिखना है, सूत्र लिखना है you square, मतलब u square sine 2 theta बटा जी लिखोगे तो भाई जब साइन थीटा का मान 3/5 होता है तो कोस थीटा का मान क्या हो जाएगा 4/5। तो अब आपको लिखना क्या है, you square, you square का मतलब क्या हुआ 20 गुणा 20, ये हो गया कितना 400 बटा जी, जी का मान कितना है 10 गुणा 2 साइन थीटा कोस थीटा में तोड़ लो, साइन का मान 3/5 तो ऐसे ही कोस का मान कितना हो जाएगा 4/5। इनको हल कर लो, हल करेंगे तो 0 से 0 कैंसिल हो जाएगा, ये 8 बार कट जाएगा। उसके बाद में इसको हल करेंगे, इसका उत्तर आएगा 38.4 मीटर। तो दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा उपयोगी रहा, आप इस वीडियो को बार बार देखिए। आज हमने rpsc first grade में आए हुए लगभग 14 क्वेश्चन, तो तरह तरह के क्वेश्चन हल कर लिए। हमने motion के बारे में सारे शॉर्ट सूत्र थे उनके बारे में चर्चा कर ली, वेक्टर के बारे में चर्चा कर ली। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा। ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसको लाइक करो, कमेंट करो और ज़रूरतमंद विद्यार्थियों तक पहुंचाओ और मेरे साथ जुड़े रहिए। ऐसे बहुत सारे वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपके पास समय से नोटिफिकेशन पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।